तो हेलो एवरिवन एंड वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल तो आज अपने पास आई है एक्सपर्स 204 वी तो इसका होने वाला है आज माईलेट तेस्ट तो सबसे पहले तो इसको गर पे लेकिया थे पेट्रोल अपने पूरा खाली कर दिया इस पे और स्टार्ट होने इतना भी पेट्रोल है नहीं इस पे तो पहले तो मैं इसको आपको दिखा दो या तो फिर गोप्रो के सैटप पे आके पूरा प्रॉपर व्लॉब चालो करते हैं तो यह रही अपने पास एक लेटर की पैट्रोल की बोटल और यह जनक पगड़े का थोड़ी देर लेकिन उ गाडी आलते हैं निउट्रल पे अ होजा होजा है अ है अ हम आधे को गाडी हो और यह बन और एक लाज बार क्यूंके ज्जादा अपुन नए और बद टैंक खोल के भी दिखा थे तो आपको अ गाडी गेर पे डालता हूं क्यूंकि यह पे रिया है पेट्रब धर रहा भी म तू फटाफट इसको पहले कर देते हैं कि ट्रिप टू पे नहीं करेंगे वन पे सब को जीरो जीरो किलोमेटर हो गया है और यहां से डाले गया भी है एक लिटर अपुल पेट्रोल गुलाउस गिर गये है उठाते हैं बादमी कि फूरा एक लेटर ने पी गई है गाड़ी और आप चेक करते हैं कि चालू हो रही है के नहीं कर दो और गाड़ी हो चके स्टार्ट तो यहां से आज का रूट है अपना जाएंगे आई रोली और आई रोली से रिटन आएगे तो देखते हैं कितना दूर है यहां से आई रोली यह और किस्चुन और यह है यहां से 31 किलो मिटर ब्रो अच्छा है घूम के बता रहे हैं आपने कोई बीच में से जाना है मतलब रहेगा 24 तो रिटन आ जाए कि तब तक तो यह खत्म होई जाएगा पेट्रोल तो चलो करते हैं गाड़ी को स्टार्ट तो यह वीडियो बनाने मैं और जनक निकले क्यूंकि अखेला ब्लॉक बनाना बहुत प्रॉब्लम होता है ट्राफिक बे कुछ हो गया पैट्रोल इदर उदर हो गया तो मैं बहुत चलो जनक पीछो वेडियो और यहां पे टाइम भ 4495 गाड़ी एक दम ब्रैंड नियों है कि खाली एक राइड मारी गई इस पर अच्छी घजी गुचरत की चलाने पे तो बहुत मजा रही है गाड़ी थोड़ा ट्राफिक में भी चलाएगे और फिर चलेंगे थोड़ा हाइव तो ही इसका प्रॉपर जुमारिक तेस्ट हो निगलेगा और यह गाड़ी क्या ही कमफर्ट है भाई ट्राफिक में तो बैस्ट है अगर आप मुंबई में रहते हो और ट्राफिक में चलाना है तो यह गाड़ी गंबैस्ट है कि अपने पास है एक्सपर्स तो निकल चुके है जोगिश्वरी से और अब ब्रीच पे चड तो प्रॉपर मजाएगा चलाने गाड़ी क्योंकि थोड़ी थोड़ी ट्राफिक में गाड़ी गाड़ी का प्रॉपर एवरेज मालूम बढ़ता है एक्चुली में ना अगर यह गाड़ी चार सो सिसी में निकल गई ना कि भाई 390 को टकर देगी गाड़ी क्या एक्तम तो थोड़ा वेट तो बढ़ेगा और थोड़ा मजाएगा क्योंकि मैंने जितना सुना है गाड़ी के पफॉमांस सब अच्छा है एडवेंचर टाइब चलती भी है लेकिन टॉस्पीड इसकी बहुत बेकारी कुछ 110 के आसपास ही है और हिलना स्टार्ट हो जाती गाड़ी अगर नॉर्माल डेली उसके लिए चला रहे हो या फिर आप एडवेंचरी कर रहे हो तो यह देखो फाइनली एक किलोमेटर पूरा कर लिया आप उनने और ट्राफिक भी बहुत पावर चलो तो वह लिए ट्राफिक से तो निकल चुके और आब यहां पे थोड़ी मतलब र डीपर बस अब बाकि इसके बाद और एक पावर भूब आनाल है यही गाड़ी पे क्योंकि यह गाड़ी भी होई की मोडिफिकेशन पर फुल पावर वाली और यह मोडिफाय तो एडम है होती है क्योंकि इस पर और एक में बाइक कमपनी वाले से प्रोवाइड होती है वह तो उस पे तो उन लोग अच्छा खासा यह करके दीते यह सब टायर का हुआ जोई से के वाइजर हुआ थोड़े ग्राफिक्स इदर उदर तो आप उन भी कुछ पावरी करें देखो इसे बात पर हो चुका है दो किलो मेटर सबसे अच्छी बात ही है के एक्सफ लेके ना भाइज रुकना नहीं पड़ता है कि यह सब खड़े जांके आई से यहार पार हो जाती गाड़ी नेक्स लेवल के सबस्क्राइब करो 3.2 किलो होगा लेकिन अब रोड़ पे है तो आपको थोड़ी-धोड़ी डीटेल देते रहुगा मतलब एक किलोमेटर के आसपास देड़ी दो किलोमेटर के आसपास बार बार गोपर चालू कर दूगा क्योंकि इसके पहले भी मैंने एक व्लोग बनाता है एंप्टी 15 पे और उस प करेगे एक दब मस्क थोड़ा-थोड़ा डीटेल देते रहेंगे आपको यहांसे स्टार्ट हो चुकि है थोड़ी ट्राफिक ट्राफिक में काट लिया है अपने साथ किलोमेटर कम्पलीड हो चुका है मतलब अपना तो क्या बात है और क्या ही मज़ा और यह गाड़ी चला तो थोड़ा यह देखके ना एक अल्लग वाई बात लिए तो थोड़ा गाड़ी चलाने मज़ारी इस पर तगड़ी रीले आने वाज़ेवाई इस्टाग्रम पे तो नीचे दिया हुए इस्टाग्रम आईड़ी फटापट जाके फॉल्व कर दू तो यह रोड पे तो क्या ह कर सकते हो भाई आप अपको लाइट की बात ही कर रहा तब कुछ भी कुछ विव निया रहा है तो अपर डिक पर कुछ लिए खाली स्ट्रेट ही जाती है लाइड इसकी तो थोड़ा हाइवे पे चलाएगे इसको और चेक करेंगे कि हाईवे पे चल रही है अगर आगर आप सब्सक्राइब को सब्सक्राइब के लिए गाड़ी लेना तो इक तुम बैस्ट पतली से गाड़ी है और वेट भी इसका कुछ 154 या 153 क्या असपास है तो बैस्ट है अगर आप पर गिरती तो भी मिरको लगता कुछ होएगा तो नौ किलोमेटर भी हो गया तो बैटरी खूप जुके है हाईवेट पर अब थोड़ा आयका इसको चलाने की मजा है ओ हो होग हो इनीश्यल अच्छा कासा ले रही है तो बहुत अच्छा लेग है तैसाने बहूत अच्छा च्छा नहीं बहुत अच्छा 200C के हिसाफ से क्याइस डिशाकित मैने तो निह चारी तो उ तो अगर किसी के बाजू में जाना तो इसके मिरर तक तो पॉच्टा ही तो हो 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 13.3 किलो मेटर हो चुका है इसकी पावर मतलब ठीक है अगर इसकी बीच्पी की बात करें तो यह गाड़ी नाइटीन पॉइंट फाइक के आजू बाजू कुछ और देती है तो यह 200 सिसी और एडवेंचर के लिए एकडम परफेक्ट है और जब मैं इसको पहली बार चला है था तब फिफ्द गेर से सीज़ डाय कर रहा था क्योंकि अपनी आर्सी है अब आर्सी को तो जानते होगा अ सब्सक्राइब है और यहां पर है ठेट सारे खड़े तो अब होएगा सब्सक्राइब कर चुकी है और तो यहां पर थोड़ा चेक करते हैं कि गाड़ी की कैफेशिटी क्या है तॉस्टूड की नॉर्मली दीरे-दीरे मतलब बगाएगे इतना भी जाड़ा नहीं क्यूंकि इतना भगाने के लिए इतना रोड है यहां पर विंग ब्लास्ट कुछ जाद आई पिर भी चैक करते है कि 94, 96, 97, 98, 100 और क्या ही प्यार से जा रहे है 105, 106, 108, 110, क्या वाद, 5, 5, 5, 5, 5, क्या वाद, मतले 112, 113, 113 देकम प्यार से चली गई और जो मैंने सुना ता हो गलत निकला के गाड़ी वोबल होती है 100 के उपर से लेकिन नहीं अर्शा कुछे नहीं है एकदम प्यार से जा रही है और यह खड़े तो क्या ही आर पार हो रहा है भाई इस पे जहां पे सब स्लो हो गए रूपने के खड़े के पार करे आरं से वह काड़ी हुई है 19.5 किलोमेटर और टाइम हुआ है 47 तो याद रगना 47 और 19.6 काइवरेज वह जहां से अपने मतलब आइंड के आदा 19.6 और 47 मिनिट वहां से वापी स्टार्ट चलो निकलते है कि अच्छार आर्च वाट सी बेज़ी तो एकादी एक्सपल्स देलो 20 किलोमेटर तो हो गए तरलब जैसे कि स्पीड ब्रेकर क्रॉस करूंगा तो ऐसे ही हो जाए ये 20 किलोमेटर हो गए है 20 किलोमेटर के आज को इस किलोमेटर के आज कोई था नहीं ना कमेंड में जो इस सब्सक्राइब तो कोई नहीं रहे हो माल में 200 किलोमेटर तो बैटरी बैटरी बेचाते है और यहां चल चुकी है 25 किलोमेटर कंपलेट विदाउट एनी जटका इसको लेकि मैं लॉंग ट्रिप भी मार सकता हूं इसा लग रहा है तो इसको अपना गाडी एक गंड़ा चला है और 28 किलोमेटर कंपलेट भी हो गया है तो अबने 28 किलोमेटर वार में कंपलेट कर लिए तो देखते हैं कितना टाइम चलती है गाड़ी 28 किलोमेटर ही मतलब आई टीए और कैसे इसा सुटी राइड पर 28 का आवरेज देरियो भी बाइक और फुल लीन लेते हुए गाड़ी ट्वेंटी नाइन पॉइंट सेवन और क्या बात है 30 किलो मेटर हो चुके हैं कम्पलिट मान लिया भाइस गाड़ी को क्या ही स्पीड बे 30 किलो मेटर कम्पलिट किया सीटी हाइवे ट्राफिक सब चेक कर लिया पून है कि अलब प्रॉप अज़े लेज जेरी है तो भाया और क्या ची आपको और जो चलाने की मजा है वह अलग है तो इसको थोड़ा चलाया 30 किलो मेटर तब तो इसका एक माइनस पॉइंट है ओवी मालम बड़ा कि जो इसका आगे से सालेंसर का बैंड वाइप जारा है वह बैंड वाइप हीट कर तो जो अपने राइट साइड है पैर पे अगर सूज नहीं पेना तो तो खतमी कानी लेकिन सूज पहनते तो भी हीट तो कलता ही है और चल चुकिए गाड़ी 31 किलो मेटर अब एक गंटे से गाड़ी चला रहे है आई रोल जागी रिटन भी आ रहा है तो अब यहां पे एक पावई पे जगह है जहां पे मतम मस्त लशी मिलती है तो वो लशी पीएगे और फिर अपनी राइड और गाड़ी चल चुकिए 31.4 किलो मेटर वान आवर और 11 मिनिट इधर से कंटीनु परेगे 31.4 वान आवर 11 मिनिट और लशी बग यहां से मेरा अगला एक वीडियो था उसमें कमेंड आरे थे कि भाई इतना चली नी सकती है गाड़ी कौन सी थी है एंप्टी 15 थी तो यह तो ड्यूक 390 थी किस पे है कमेंड तो जो है वो सच है और गाड़ी चल चुकी है और गाड़ी चल चुकी है तो इसमें से कौन-कौन था 35 किलो मेटर वाला इसे कमेंड में लिखा था अनलोग का भी लगता है सीन होने वाला है किसी 34 किलो मेटर ता अगर गाड़ी ने बंद नहीं हुई या फिर मेस नहीं हुई तो लग रहा है मिरको अब यह 35 क्रॉस कर देगी और 35 किलो मेटर हो गया है कम्प्लीट तो जी जिस से लिखा है 35 आप इस गेम के बाहर हो चुके हो काफी मतलब काफी अच्छा एवरेज मिला गाड़ी चल चुके है 37.4 किलो मेटर बाते भाई यह गाड़ी का इवरेज नेक्स्ट लेवल है नेक्स्ट क्योंकि फॉर्टी टू किलो मेटर बहुत होता भाई तो जो डर था वही हुआ और गाड़ी यहां पे बंद हो कि रुगे मैंने 41 पॉइंटर सम्सिंग के आज पास गोपर लास चालू किया था और अब जो है गाड़ी बंद होगी है अब देखो स्टार्ट नहीं हो रही है कि बंद है तो जादा इसके मोटर पर प्रेशर देते नहीं तो आपको प्रूब अगोप्र हो थिका बंद है अब कि अधर्विदी चालू हो रहा है नहीं इन पताक से हो जाए गादनी तो चलो कोई नी अपने को जो अपना माय इस्ता हो मिल गया 4219 और यह बहुत में बहुत अच्छा है तो चलो यह ब्लोग करते हैं यहां पर एंड और आई होप क्या आपको अच्छा लगा तो वीडियो लाइक करना शेयर करना अच्छा है ना तो सब्सक्राइब भी करते ना मिलते हैं तक तक के लिए बाए बाए ठेके